वहीं समस्तीपुर के रोसड़ा थाने में राजद विधायक Tej Pratap Yadav के खिलाफ केस दर्ज हुआ है। लालू के बड़े बेटे पर हसनपुर विधानसभा चुनाव में गलत शपथ पत्र देने का आरोप है। साथ ही अपनी संपत्ति छिपाने का आरोप भी लगा है। चुनाव आयोग के निर्देश पर यह FIR बुधवार को दर्ज कराई गई है। आयोग का निर्देश मिलने के बाद हसनपुर विधानसभा के निर्वाचन पदाधिकारी और सह रोसड़ा के प्रभारी भूमि सुधार उप समाहर्ता एसडीओ ब्रजेश कुमार ने FIR दर्ज करवाई है। तेज प्रताप के खिलाफ लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा 125 का के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई है। निर्वाची पदाधिकारी ने थाने में दर्ज कराई प्राथमिकी में कहा है कि 2020 के विधानसभा चुनाव के सेकेंड फेज में Tej Pratap Yadav ने 13 अक्टूबर 2020 को 140 हसनपुर विधानसभा क्षेत्र से राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार के तौर पर नामांकन पत्र दाखिल किया था। नामांकन के दौरान Tej Pratap Yadav ने शपथ पत्र देकर अपनी संपत्ति का ब्यौरा दिया था, जो कि गलत निकला है। Tej Pratap Yadav पर शपथ पत्र में संपत्ति छिपाने का आरोप जेडीयू ने लगाया था और इसकी लिखित शिकायत बिहार के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी से की थी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने जेडीयू के आवेदन को चुनाव आयोग को भेज दिया था। चुनाव आयोग ने आवेदन पत्र में लगाए गए आरोपों की जांच के लिए केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी को निर्देशित कर दिया था। सीबीडीटी ने इस पूरे मामले की जांच पड़ताल की है और चुनाव आयोग को अपनी रिपोर्ट सौंपी। सीबीडीटी ने अपने तीन पन्नों की जांच रिपोर्ट में कहा है कि बिहार विधानसभा चुनाव 2015 और 2020 के लिए Tej Pratap Yadav ने अलग अलग शपथ पत्र दायर किए थे। दोनों शपथ पत्रों को देखने पर पता चलता है कि 2015 से 2020 के बीच Tej Pratap Yadav की चल और अचल संपत्ति में बयासी लाख चालीस हजार आठ सौ सड़सठ रुपए का इजाफा हुआ। लेकिन Tej Pratap Yadav ने अपने इनकम टैक्स रिटर्न में कुछ अलग ही ब्यौरा दिया था। वित्तीय वर्ष 2015-16 से 2016-20 तक Tej Pratap Yadav की ओर से दाखिल किए गए इनकम टैक्स रिटर्न के हिसाब से उनकी कुल आय बाईस लाख छिहत्तर हजार दो सौ बीस है। जाहिर है कि Tej Pratap ने सही जानकारी नहीं दी है। वहीं सीबीडीटी की जांच रिपोर्ट मिलने के बाद चुनाव आयोग ने Tej Pratap Yadav को नोटिस जारी किया था और उनसे कहा था कि वे तीन हफ्ते में उसका जवाब दें, लेकिन Tej Pratap Yadav ने नोटिस का जवाब नहीं दिया और जवाब नहीं मिलने के बाद चुनाव आयोग ने उनके खिलाफ FIR दर्ज कराने का निर्देश जारी किया। आयोग ने समस्तीपुर के जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह जिलाधिकारी को पत्र लिखा था। डीएम के निर्देश पर यह केस दर्ज करवाया गया है। तो मुकदमों के बढ़ते दबाव और अनुसंधान के लिए अफसरों और कर्मचारियों की कमी को देखते हुए पुलिस मुख्यालय ने रिटायर्ड पुलिसकर्मियों को अनुबंध पर यानी कि कॉन्ट्रैक्ट पर नियुक्त करने का आदेश जारी कर दिया है। पुलिस मुख्यालय के कार्मिक एवं कल्याण विभाग के मुताबिक पुलिस इंस्पेक्टर से लेकर सिपाही तक के रिक्त पदों पर नियुक्ति होगी। इसके लिए पुलिस संवर्ग के रिटायर्ड इंस्पेक्टर से लेकर सिपाही स्तर तक के कर्मचारियों को कॉन्ट्रैक्ट पर नियोजित किया जाएगा। संविदा पर नियोजन उसी पद के लिए किया जाएगा जिस पद से संबंधित कर्मचारी रिटायर्ड हुए हैं। शर्त यह भी रखी गई है कि संविदा पर नौकरी के लिए आवेदन करने वालों के विरुद्ध कोई आपराधिक या अनुशासनिक कार्रवाई लंबित नहीं होनी चाहिए। किसी अनुशासनिक या आपराधिक मामले में सेवा काल के आखिरी के 10 वर्षों में कोई बृहद दंड नहीं दिया गया हो और अंतिम पाँच वर्षों में कोई दंड नहीं दिया गया हो। इच्छुक रिटायर्ड कर्मचारी वहीं आवेदन करेंगे जिस कार्यालय या इकाई से वो रिटायर हुए हैं। उन्हें 31 दिसंबर तक आवेदन देना है और 1 अप्रैल 2020 से 31 जुलाई 2021 तक रिटायर्ड पुलिस पदाधिकारियों और कर्मचारियों जो पहले से नियोजित नहीं हैं, उन्हें एक वर्ष के लिए नियोजित किया जाएगा। ये कॉन्ट्रैक्ट नियोजन आदेश जारी होने के तिथि से मात्र अगले एक वर्ष तक के लिए प्रभावी होगा और एक वर्ष के अंदर संबंधित पद पर नियमित प्रमोशन और नियुक्त से योग्य कर्मचारियों के उपलब्ध होते ही ये संविदा नियोजन स्वतः ही समाप्त समझा जाएगा। ये नियोजन सिर्फ एक बार के लिए होगा।